गाइज अगला वाला कहता है paid 550 in cash as wages on installation of plant. याद आ रहा है मैंने पढ़ाया था, मैंने कहा था जब जब आप कोई asset खरीदते हो और उस asset को यूज करने से पहले जितने भी खर्चे आप करते हो they have to be added in the cost of asset. इसका मतलब वेजेस नाम से हम खर्चा बुक नहीं करेंगे। अरे यार दो चीज होती है, एक वर्ड आप देखोगे सैलरी और एक वर्ड आप देखोगे वेजेस। आ रहा समझ में? एक वर्ड होता है सैलरी, एक वर्ड होता है वेजेस। कनेक्टेड नहीं है यहाँ पे, बट हम ऐसे ही समझ रहे हैं ताकि आपको पता रहे। सैलरी आप देते हो एम्प्लॉयज को, जो लोग आपके ऑफिस में बैठ के काम करते हैं। वेजेस आप देते हो वर्कर्स को, मजदूरों को, जो आपके लिए मोस्टली क्या करते हैं, ये ऑफिस में बैठते हैं और ये लोग आपकी फैक्ट्री में काम करते हैं, डायरेक्ट क्या करते हैं, ये प्रोडक्ट पे काम करते हैं। तो क्या आपको समझ में आ रहा है ये कौन है? एम्प्लॉइज कहाँ बैठते हैं? ऑफिस में। ये कौन है? वर्कर्स कहाँ बैठते हैं? ये फैक्ट्री में। Do we by any chance have any problem? क्या कोई दिक्कत है हमें? सवाल ही नहीं उठता। तो मैंने कहा भैया यहाँ वेजेस में हम खर्चा बुक नहीं करेंगे वेजेस नाम से। क्यों वेजेस नाम से खर्चा बुक नहीं करेंगे? क्योंकि ये खर्चा एक ऐसे प्लांट पे लगा है इंस्टॉल कराने के लिए, एक ऐसे प्लांट पे लगा है इंस्टॉल कराने के लिए जो अभी तक यूज नहीं हुआ। तो इसका मतलब it has to be added in the cost of asset. तो आप इसकी एंट्री क्या मारोगे मेरे प्यारे बच्चों? फॉर्मेट नहीं बना रहा हूं मैं अब, हाँ, क्योंकि ये अब तुम्हें फॉर्मेट तो अच्छे से आ गया है, वो date particulars L F debit credit. तो plant account debit to, plant account debit to cash, cash में दिया है ना, बैंक से थोड़ी दिया है, नहीं। चलो 550, यहाँ पे आप नरेशन लिख दोगे। क्या होगी narration? Being amount paid for installation of plant. Clarity आ गई गाइस। अब देखो इसके आगे वाले एडजस्टमेंट एक बार रीड करो पहले फटाफट। आगे वाला ये एडजस्टमेंट देख रहे हो, गुड्स गिवन एज चैरिटी, दिख रहा है तुम्हें? मैं इसी में तुम्हें एक लॉजिक पढ़ाऊंगा और लॉजिक पढ़ाऊंगा कि जो गुड्स आप खरीदते हो ना उसका क्या क्या यूज आ सकता है। आ रहा सुनने, वो मैं अभी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो मैंने कहा वो मैं आपको बताता हूं, पर आप एक बार पहले रीड करो transaction number 52, goods given as charity during the year 300। मतलब आपने इस साल जो गुड्स दिए चैरिटी में वो दिए बेटा 300 रुपए। कितने दिए? 300। अब ध्यान से सुनना, ट्रांजैक्शन नंबर तो 52 है ये, बट एक बात बताओ, आपने गुड्स खरीदे तो आप गुड्स परचेज करते वक्त एंट्री क्या मारते हो? ध्यान से बताना।
गुड्स परचेज करते वक्त एंट्री क्या मारते हो? याद करो यार, ट्रांजैक्शन ऑलरेडी करके आए हैं जर्नल वर्कशीट नंबर वन में, याद आ रहा है? जर्नल वर्कशीट नंबर वन में ऑलरेडी ये ट्रांजैक्शन सारे के सारे हम करके आए हैं, तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। गुड्स परचेज होते हैं तो एक एंट्री आती है, वो एंट्री होती है परचेजेस टू कैश। याद करो ये एंट्री होती है टू परचेजेस टू कैश। देखो यार, कनेक्ट करना बहुत जरूरी होता है। बच्चा क्या करता है, अगर गुड्स गिवन एज चैरिटी है ना, तो वो ना सिर्फ चैरिटी चैरिटी की एंट्री कर लेता है और वो कनेक्ट नहीं करता कि पुराने वाले से कैसे कनेक्टेड है। बट मैंने कहा मेन चीज़ वही है, आपके दिमाग में जो एक मैसेज आता है ना यार कि यार हमें Accounts बहुत बढ़िया से समझ में आ रही है, मतलब हमें कनेक्ट हो पा रहे हैं, उसका सिर्फ एक और एक कारण है कि अपन लोग इतनी लॉजिकली इस चीज़ को कंटिन्यू कर रहे हैं। मतलब कोई भी चीज़ ऐसे नहीं है कि जो बिना लॉजिक के चल रहे हैं, पुराने वाले से बार बार कनेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि बच्चा यही कनेक्शन मिस करता है और फिर जब रिविजन करता है तो उसको बहुत प्रॉब्लम होती है। अब मैंने कहा ध्यान से सुनो, मैंने कहा ये परचेज किए हुए जो गुड्स हैं, अब ध्यान से देखो, मैं यहाँ पे लिखता हूँ पहले goods given as charity, as charity. Goods कैसे दिया आपने? चैरिटी में दिया। ध्यान से देखना, गुड्स कैसे दिया आपने? चैरिटी में दिया। मैंने कहा ऐसा भी हो सकता है goods given as free sample. कई बार होता है ना, नया प्रोडक्ट आप कहीं जाते हो मॉल वगैरह में तो आपको एक फ्री सैंपल देते हैं। मोस्टली कभी आप शॉपर स्टॉप्स वगैरह में जाओगे ना, तो अगर आप वहाँ पे परफ्यूम सेगमेंट में जाओगे तो वो आपको क्या करेंगे कि एक छोटी छोटी बॉटल्स भी होती हैं। So if let's you go there and you see के यार this is very new brand, why should I buy this, you know. तो यार आप जब वहाँ पे जाते हो और ऐसा करते हो तो वो क्या करेंगे, आपको एक सैंपल देंगे, छोटा सा होगा, बिल्कुल छोटा सा क्यूट सी बॉटल होती है मोस्टली अट्रैक्ट करने के लिए, वो आपको देंगे, आप उसको यूज़ करो। तो बेसिकली ये फ्री सैंपल वो क्यों दे रहे हैं, वो एडवर्टाइज करने के लिए दे रहे हैं, ठीक है। तो मैंने आपको समझा भी दिया, एग्जाम्पल भी दे दिया, आप कभी बिग ये शॉपर स्टॉप जाओगे तो आपको दिखेगा। तो मैंने कहा यहाँ पे गुड्स दिए चैरिटी में, यहाँ पे गुड्स दिए फ्री सैंपल। मैंने कहा सबसे पहले अपन इसकी तरफ चलते हैं। ये जो गुड्स गिवन, ये जो परचेज है, कौन सा है मेरे प्यारे बच्चों? परचेज। इसको समझते हैं। मैंने कहा आपको याद होगा मैंने आपको एक स्टोरी सुनाई थी और मैंने कहा था why we are debiting this purchase account, because we will resell them. क्या बोला? We will resell them. अरे मैं परचेज में उसी चीज को लेता हूं जो मैं बेचने के लिए खरीदता हूं। किस चीज के लिए खरीदता हूं? बेचने के लिए। अब मुझे एक बात बताओ, जो गुड्स आपने खरीदे यहाँ पे और तीन सौ रुपए के गुड्स आप लेके आ गए, बाद में आपने कहा भैया ये गुड्स तो हम बेच नहीं रहे, ये तो कैसे दे रहे हैं? चैरिटी में।
तो यार आपने परचेज नाम से खर्चा बुक किया था, ये है क्या? ये है तो एक्सपेंस ना। अरे परचेजेस भी आपका है तो एक्सपेंसेस ही, बट परचेज अकाउंट क्यों यूज हुआ था? क्योंकि आप इनको बेचने वाले थे। बाद में हमें पता पड़ा इनको हम बेचने नहीं वाले हैं, ये तो हमने चैरिटी दे दिया, डोनेशन कर दी। तो भैया उस केस में क्या होगा? मैंने कहा खर्चे का नाम क्या होना चाहिए था? चैरिटी। मैंने वहां ऊपर क्या लिख दिया? परचेज। तो मैंने कहा मेरे प्यारे बच्चों ये तीन सौ रुपये चैरिटी में डालो, क्योंकि खर्चे का सही नाम क्या होना चाहिए? चैरिटी। अरे जब हमने वो परचेज वाली एंट्री मारी थी तब सही एंट्री मारी थी, उस पर शक मत करो, बट बाद में जाके वो गलत प्रूव हो गई क्योंकि हम उसको क्या कर रहे हैं? चैरिटी में दे रहे हैं। तो अब मैं चैरिटी अकाउंट को डेबिट करूंगा, चैरिटी भी मेरा एक एक्सपेंस अकाउंट है, और मैंने वो जो परचेज अकाउंट उस टाइम डेबिट किया था उसको मैं क्रेडिट करूंगा। याद करो मैंने अभी भी बताया था तुम्हें, जब आपको कोई एक्सपेंस कम करना होता है, जैसे ये एक्सपेंस आपने पहले वहां बढ़ा दिया डेबिट करके, तो आप जब एक्सपेंस को रिड्यूस कर रहे हो तो आप क्या करोगे? इस एक्सपेंस को रिड्यूस कर रहे हो तो आप क्या करोगे? मैंने कहा आप, आप इस एक्सपेंस को रिड्यूस कर रहे हो तो आप क्रेडिट करोगे। मैंने कहा वहीं अगर चैरिटी की मैं बात करूं, आप चैरिटी को डेबिट क्यों कर रहे हो? क्योंकि ये एक्सपेंस आप बढ़ा रहे हो। तो मैंने पहले गलती से ये किसमें लिख दिया था, जो उस टाइम गलती नहीं थी बट आज के डेट में गलती हो गई, किसमें डाल दिया था? परचेज में। अब मैं उसको क्रेडिट कर रहा हूं। क्यों क्रेडिट कर रहा हूं उसको? मैं मैं क्रेडिट कर रहा हूं क्योंकि मेरा एक्सपेंस क्या हो रहा है? मेरा एक्सपेंस रिड्यूस हो रहा है। मेरा एक्सपेंस क्या हो रहा है? रिड्यूस। तो जो एक्सपेंस हो रहा है उसको डेबिट मारो, जो एक्सपेंस कम हो रहा है उसको क्रेडिट मारो। स्टोरी क्लियर है। अब मैंने कहा goods given as free sample. क्या बोला? Goods given as free sample. मैंने कहा सिंपल सा फंडा है, यहां पे आप एडवर्टीजमेंट को डेबिट मारोगे। किसको डेबिट मारोगे? एडवर्टीजमेंट को। एडवर्टीजमेंट को आप डेबिट मारोगे और क्या लिखोगे? तीन सौ। और आप क्रेडिट किसको करोगे? मैंने कहा वही परचेज को क्रेडिट करोगे, क्योंकि था एडवर्टीजमेंट, आपने किस नाम से डाल दिया? परचेज। लॉजिक वही है, एक्सपेंसेस जो बढ़ रहा है उसको डेबिट, जो कम हो रहा है उसको क्रेडिट। लॉजिक आ गया समझ में। अब यार मुझे एंट्री बताने की जरूरत नहीं है, 52 में यही कहा है कि ये जो गुड्स आपके पास आए थे ये आपने एज अ चैरिटी दे दिया, प्लीज आप इसको। चलो बेटा अब अगला वाला देखते हैं, फिफ्टी थर्ड क्या कहता है? Fifty third, paid income tax six thousand. अब मैं आपको बता दूं इनकम टैक्स को हम क्या करते हैं, ध्यान से सुनना। इनकम टैक्स का मैं आपको एंट्री बता दूं, आपने इनकम टैक्स पे किया तो मैं आपको बता दूं इनकम टैक्स आप जब पे करते हो तो आप उसको डेबिट करते हो, आ रहा समझ? बट आप सेकंड एंट्री देखोगे तो आपको याद आएगा, आपको समझ में आएगा कि इसका लॉजिक क्या है। नरेशन आप यहाँ मार दोगे। इनकम टैक्स का अमाउंट बोलो सिक्स थाउजेंड। देखो यार ये जो इनकम टैक्स होता है ना, देखो जो बिजनेस वगैरह होते हैं जो बिजनेस वगैरह होते हैं वो कॉर्पोरेट टैक्स देते हैं नॉर्मली, आ रहा समझ? तो अगर वर्ड इनकम टैक्स आता है तो नॉर्मली हम ये कॉन्स्टिट्यूट करते हैं कि आदमी एक पर्सनल टैक्स दे रहा है, मतलब जो कि एक हद तक लॉजिकली गलत है, मतलब जब आप हायर लेवल पे जाओगे। बट जिस लेवल पे हम लोग पढ़ रहे हैं, जिस बेसिक लेवल पे हम लोग पढ़ रहे हैं, हम ये मानते हैं कि अगर इनकम टैक्स का पेमेंट हो रहा है तो ये बिजनेस का खर्चा नहीं है, ये किसका खर्चा है? ओनर का। ये टैक्स किसको बेयर करना था? ओनर को, क्योंकि पैसा कौन कमा रहा है? ओनर। तो हमने कहा ये इनकम टैक्स जो है ये बाद में जाके कैपिटल से एडजस्ट हो जाता है। किससे एडजस्ट हो जाता है? कैपिटल से। मतलब अब आप देखो लॉजिक देखना, मैं लॉजिक आपको पूरा का पूरा एक्सप्लेन करूंगा, आपके दिमाग में डाल दूंगा बिल्कुल अच्छे से, आ रहा समझो, और कनेक्ट करूंगा मैं अकाउंटिंग इक्वेशन से, ताकि वो भी आपका एक बार दिमाग में सेट हो जाए। सबसे पहले मुझे बताओ कि जब आप इनकम टैक्स का पेमेंट करोगे, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, दिमाग लगाना और मुझे बताना, जब आप इनकम टैक्स का पेमेंट कर रहे हो आपका कैश बढ़ रहा है कि कम हो रहा है? कैश कम हो रहा है। तो ये तो पक्की बात है कि ये मैं क्रेडिट क्यों कर रहा हूँ, ये मैं क्रेडिट क्यों कर रहा हूँ। मैंने कहा यार ये क्रेडिट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मेरा asset कम हो रहा है। मेरा asset क्या हो रहा है? कम। मैंने कहा ये इनकम टैक्स डेबिट क्यों हो रहा है, तो मैंने कहा यार ये मेरा ना, ये मेरा क्या है, ये मेरे ड्राइंग्स के नेचर में। किस नेचर में? मेरे ड्राइंग्स के नेचर में। मतलब मैं ड्राइंग्स नाम नहीं लिख रहा हूँ, इनकम टैक्स नाम लिख रहा हूँ। अब बट ये मान लो ये ओनर से लेने का है, किससे लेने का है? ओनर से। और मैंने कहा अब आप देखो यहाँ पे ये इनकम टैक्स क्रेडिट हो गया, मतलब ऊपर डेबिट हुआ नीचे क्रेडिट हुआ, मतलब ये खत्म हो गया। कैसे खत्म हुआ? कैपिटल के साथ एडजस्ट होके। मतलब कैपिटल नॉर्मली लाइबिलिटी होती है, और जैसे ही हम ओनर को कहेंगे भैया ये कैपिटल के साथ हमने एडजस्ट कर दिया, याद करो अकाउंटिंग इक्वेशन में तुम ड्राइंग्स को कैपिटल में से माइनस किया करते थे, दिमाग लगाओ, ड्राइंग्स को कहां से माइनस करते थे? कैपिटल को। यार कैपिटल का बैलेंस, अब आप ध्यान से सुनना, मैंने कहा अगर लेट्स से ओनर अभी आप में एक लाख रुपए मांगता है, ध्यान से सुनना, और अगर ओनर ने बिजनेस से इनकम पे टैक्स पे कर दिया लेट्स से अपनी इनकम पे पांच हजार रुपए, तो मैंने कहा अगर ओनर ने पांच हजार रुपए का टैक्स पे कर दिया तो भैया हम ये कहेंगे ना ओनर भाई देख तेरे बिहाफ पे बिजनेस ने पांच हजार रुपए दे दिए, तो हमें तुझे कितने देने थे? एक लाख, बट पांच हजार रुपए हम ऑलरेडी टैक्स के तौर पे दे चुके हैं, तो हम कितने देंगे अब? नाइन्टी फाइव थाउजेंड। कितना देंगे? नाइन्टी फाइव थाउजेंड और देंगे। क्लैरिटी है? देखो एक बार, देखा गाइस, दिमाग में गया मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान से सुनो एक बार वापस। मैंने कहा यार ओनर हमें मांगता था बिजनेस में एक लाख रुपए, बिजनेस ने ओनर के लिए इनकम टैक्स का पेमेंट किया, तो बिजनेस यही कहेगा ना तू हमसे एक लाख रुपए मांगता था, हमने तेरे बिहाफ पे पांच हजार का पेमेंट कर दिया, तो भैया नेट कितना अमाउंट देने का है हमें तुझे? सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी फाइव थाउजेंड। कितना देने का है? सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी फाइव थाउजेंड। स्टोरी क्लियर है? तो मैंने कहा यार देखो ये जो इनकम टैक्स है इन शॉर्ट मेरी लाइबिलिटी टुवर्ड्स ओनर को कम कर रहा है, और जो लाइबिलिटी कम होती है हम उसको डेबिट करते हैं, याद आ रहा है। और ये इनकम टैक्स तो क्या है बेटा, इनकम टैक्स हमने डेबिट किया क्योंकि ये asset है हमारा। क्या है? Asset. सर asset क्यों है? मैंने कहा सीधा सा बात है, ये पैसा हमें लेने का है।
ओनर से लेंगे। क्या बोला? ओनर, ओनर से लेंगे, ओनर से लेंगे ये पैसा। तो भैया हमारा asset क्यों है? क्योंकि हमें ये पैसा किससे लेना है? ओनर से लेना है। स्टोरी समझ में आ रही है? सिर्फ बताने के लिए लिखा है, हटा रहा हूँ वापस। आ रहा समझ में? तो गाइज ये एंट्री बहुत ही अच्छी थी, बच्चे इसमें बहुत अटकते हैं, आप दिमाग लगा के सुनना, जो लॉजिक लगे वो आप लिख लेना। वापस एक बार आपके लिए रिपीट कर रहा हूं, मैंने कहा इनकम टैक्स का पेमेंट हुआ तो हमारा कैश कम हो गया। फाइनल लॉजिक सुनना, मेरा कैश कम हो गया। अब मैंने कहा इनकम टैक्स को डेबिट कर रहा हूं क्योंकि ये पैसा मुझे किससे लेने का है? ओनर से। आ रहा सुनने? बाद में जब ये पैसा मैं ओनर से लूंगा तो मेरा asset खत्म हो जाएगा, asset खत्म हो गया इसलिए मैंने क्रेडिट कर दिया। बोलो यार, asset मेरा कम हो गया तो मैंने क्रेडिट कर दिया। दूसरा, मेरी लायबिलिटी कम हो गई तो उसको मैंने डेबिट कर दिया। सारे के सारे लॉजिक क्लियर है दिमाग।